हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel your study guide पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी जीके का टॉप 20 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन करने जा रहे हैं। दोस्तों, यह वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, चाहे आप SSC MTS की तैयारी कर रहे हैं, जीडी की तैयारी कर रहे हैं, यूपीपी की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए यह वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं बिना किसी देरी की। आज का पहला हमारा क्वेश्चन है, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ स्थित है? अंकोर वाट कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है कंबोडिया है। ऑप्शन हमारा सी जो है वो सही है, कंबोडिया में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है गुफाओं के शैल चित्र के लिए जो है भीमबेटका प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पर हर सब्जेक्ट से क्वेश्चन लिया है, जिस प्रकार आपके एमटीएस में पूछा जाता है बिल्कुल हूबहू उसी तरह यहाँ पर मैंने क्वेश्चन लिया है। तो अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत में चार बाग शैली का प्रथम मकबरा कौन सा था? भारत में चार बाग शैली का प्रथम मकबरा कौन सा है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है हमारा ऑप्शन ए है, हुमायूं का मकबरा। हुमायूं का मकबरा जो है वो चार बाग शैली का प्रथम मकबरा है और इसे किसने बनाया था? तो इसे अकबर ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अकबरनामा किसने लिखी? अकबरनामा की पुस्तक जो है वो किसने लिखी थी? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी है, अबुल फजल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी है, 1935 का अधिनियम में संघीय संरचना जो है भारत के लिए प्रस्तुत की गई। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के राज चिन्ह में प्रस्तुत होने वाले शब्द सत्य में जयते किस उपनिषद से लिया गया है? दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है और फिर से पूछे जाने की इसकी संभावना है, इसलिए आप सभी इस, इस जो क्वेश्चन है इसे ज़रूर याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन हमारा ए है, मंडूक उपनिषद से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो राइट आंसर दोस्तों जो है हमारा ऑप्शन इसका जो है हमारा दोस्तों ऑप्शन बी है, श्रेष्ठ या कुलीन जो है आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। और दोस्तों ये किससे संबंधित है? वैदिक सभ्यता से संबंधित है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संघीय संविधान का सॉरी दोस्तों भारतीय संविधान का कौन सा अंग समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की प्रेरणा देता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है ऑप्शन हमारा बी है, नीति निदेशक तत्व। राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं वो, वो दोस्तों जो है हमारा ये हमारा क्या कहता है दोस्तों, समाजवादी व्यवस्था स्थापित करने की प्रेरणा देते हैं। ये भाग के, कितने भाग में यह रखा गया है संविधान के, तो भाग चार में इसे रखा गया है। कितने अनुच्छेद से कितने अनुच्छेद में इसका वर्णन है, तो छत्तीस से इक्यावन में इसका वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य विधानसभा का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है हमारा ऑप्शन ए है, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ के अनुसार। एक सौ इकसठ में राज्यपाल जो क्षमादान करते हैं उससे संबंधित है। बावन में बताया गया है राज्यों के लिए राज्यपाल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भूपृष्ठ की किस परत में बेसाल्ट चट्टानों की अधिकता है? भूपृष्ठ के किस परत में बेसाल्ट चट्टानों की अधिकता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन हमारा बी है, सीमा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आइसोहेल रेखाओं द्वारा क्या प्रदर्शित किया जाता है? आइसोहेल रेखाओं द्वारा क्या प्रदर्शित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन हमारा बी है, समान धूप। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा जा चुका है। ऐसा नहीं है दोस्तों कि जो मैं इस, इस इम्पॉर्टेंट बोल रहा हूँ वही इम्पॉर्टेंट है। दोस्तों यहाँ पर हर जो क्वेश्चन है इम्पॉर्टेंट ही है, लेकिन यहाँ पर जो कई बार रिपीट हुए उसे मैंने यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट बताया। बाकी दोस्तों सब रिपीटर ही क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी है, लाला हरदयाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कथकली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? कथकली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी है, केरल। और मोहिनीअट्टम दोस्तों जो है ये भी कहाँ से संबंधित है? तो ये भी केरल से ही संबंधित है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, त्रिभाषा सूत्र की सिफारिश किस समिति ने की थी? त्रिभाषा सूत्र की सिफारिश किस समिति ने की थी? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है, कोठारी समिति ने। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाश का कणिका सिद्धांत किसने दिया था? प्रकाश का कणिका सिद्धांत किसने दिया था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी है, न्यूटन ने दिया था। नेक्स्ट देखते हैं, किस खनिज से रेडियम प्राप्त होता है? किस खनिज से रेडियम प्राप्त होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा दोस्तों बी है, पिच ब्लेड से। पिच ब्लेड से जो है वो हमारे क्या प्राप्त होता है? रेडियम प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोशिकीय या आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? कोशिकीय या आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी है, हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कवक इनमें से कैसे, कवक इनमें से किस जैविक, कौन सा जैविक कारक है? कवक इनमें से कौन सा जैविक कारक है? यहाँ पर दोस्तों टाइपिंग एरर है, तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन हमारा बी है, परजीवी।
कवक इनमें से कैसा जैविक कारक है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है, सॉरी दोस्तों ऑप्शन हमारा ए है, परजीवी कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एडवर्ड जेनर ने इनमें से किसकी खोज की थी? एडवर्ड जेनर ने इनमें से किसकी खोज की थी? टीबी टीका का, पोलियो टीका का, चेचक टीका का या फिर दोस्तों एड्स टीका का? तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है हमारा ऑप्शन सी है, जो है चेचक टीका का। नेक्स्ट देखते हैं, पुस्तक Narendra Modi the making of a legend के लेखक कौन है? दोस्तों मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है हमारा है ऑप्शन दोस्तों सी, बिंदेश्वर पाठक। बिंदेश्वर पाठक ने पुस्तक कौन सी लिखी है? The making of a legend के लेखक कौन है? बिंदेश्वर पाठक। तो दोस्तों आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप सभी को इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। Thank for watching this video.